नमस्कार, मैं Basanti Sahuu mom's kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। मैं इस चैनल में आपके लिए बहुत ही यूनिक और इजी रेसिपी लेकर आती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेकर आऊँ तो सबसे पहले आपको मिले। होली में स्पेशल Lavang lata बनाएंगे तो उसके लिए हमें इन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। एक कटोरी घी और काजू, किशमिश, बादाम, चिरौंजी। और यदि एक किलो का बना रहे हैं तो दो कटोरी घी चाहिए। तो चलिए पहले एक किलो का हम बना रहे हैं, दो कटोरी घी डालेंगे। पहले मैदा को छान लेते हैं ताकि इसमें लम्स मत रहे एक भी, इसलिए मैदा को पहले छान लेते हैं और एक कटोरी घी को पहले डाल देते हैं और इसे मोयन दे देते हैं। हल्के हल्के हाथों से घुमाते जाएंगे, सभी घी मिक्स हो जाएगा और इस प्रकार से सभी घी को मिक्स कर लेंगे। और एक कटोरी और घी डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे। और वन फोर्थ चम्मच खाने का सोडा और सभी को अच्छी तरह से मसल के मिला लेना है ताकि घी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और मुट्ठी बांध के चेक करेंगे, यदि मुट्ठी बन जाता है तो सही है और कम बनता है तो फिर और से थोड़ा घी में मोवन दे दें। और इसे हल्के हल्के हाथों से पानी डालते जाएंगे, गोल गोल घुमाते जाएंगे और आटा इस प्रकार से गूँथ लेंगे। बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अब इसे एक बर्तन में ढक के रख देते हैं और एक कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल देंगे और इसमें ड्राई फ्रूट्स, बादाम और काजू को पहले गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई कर लेंगे। इस प्रकार से गोल्डन ब्राउन हो, होने पर इसे निकाल लेंगे। और इसी में जो घी बचा है उसमें थोड़ा किशमिश और चिरौंजी को भी फ्राई कर लेंगे इसी में। और इसे भी गोल्डन ब्राउन होते तक और किशमिश फूल जाता है तो इसे निकाल देंगे। और इसी कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल देंगे। यहाँ एक किलो मैदा के लिए दो नारियल किसे हुए हैं और आधा किलो का बनाते हैं तो एक नारियल का स्टफिंग काफ़ी होता है, तो यहाँ दो नारियल का इस्तेमाल कर रहे हैं। नारियल का जो भेला आता है उसे किस लिए है। और यहाँ एक कटोरी शक्कर डाल रहे हैं और एक कटोरी शक्कर और डालेंगे क्योंकि दो नारियल का बन रहा है, इसलिए दो कटोरी शक्कर लगेगा। और आधा किलो खोआ डालेंगे और यदि आधा किलो का बना रहे हैं मैदे का तो एक पाव खोआ और एक नारियल से स्टफिंग हो जाता है। तो यहाँ एक किलो का बना रहे हैं इसलिए यहाँ आधा किलो का खोआ और दो नारियल का डाल रहे हैं और एक कटोरी और शक्कर डालेंगे।
और सभी को स्लो में करके हमें थोड़ा थोड़ा चम्मच चलाते रहना है, तो इससे धीरे धीरे मेल्ट हो जाएगा खोआ। और देखिए अब स्टफिंग बन के तैयार हो गया है। तो इसमें ड्राई फ्रूट्स और सभी को मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद में अब इसे ढक के रख देंगे। इस प्रकार से स्टफिंग बनता है तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब चलिए गैस बंद कर देते हैं और गैस बंद करके सभी को मिक्स करके रख देंगे और इस प्रकार से इसे ढक के रख देते हैं। अब आटा को देख लेते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा एक बार और मल लेते हैं, उसके बाद में इसे चार भाग में कर लेंगे ताकि बनाने में आसानी हो। तो कटर ले लेते हैं और चार हिस्सा में इसे डिवाइड कर देते हैं और एक एक हिस्सा को लेके हम इसे रोल कर लेंगे पहले। और रोल करने से बराबर हिस्सा में कटता है लौंग लता तो बराबर बनता है। इस प्रकार से रोल करके इसे काट लेंगे बराबर हिस्सा में और सभी को काटने के बाद में सभी को गोला कर लेंगे रोटी के जैसे और सभी को गोला करके इस प्रकार से रखते जाएंगे। अब इसे घी भी डालने की ज़रूरत नहीं है, सभी को सीधा अब बेल लेंगे। इस प्रकार से थोड़ा सा लंबाई में, थोड़ा सा चौड़ाई में इस प्रकार से हमें बेल के तैयार करना है। अब ये जिस बड़ा साइज चाहिए तो और बड़ा, ये अभी फूल के बहुत बड़ा होगा तो इसलिए इस साइज का बना रहे हैं। और इसमें एक चम्मच स्टफिंग डाल देंगे और हल्का सा थोड़ा हाथों से प्रेस कर देंगे और चारों तरफ पानी लगा देंगे और एक तरफ से फोल्ड करके हल्का प्रेस कर देंगे हाथ से और दूसरे तरफ से फोल्ड करके भी प्रेस कर देंगे ताकि स्टफिंग बाहर ना निकले। और एक बार और फोल्ड करेंगे और थोड़ा पानी डाल के इसे भी फोल्ड कर देंगे। अब इसमें एक लौंग डाल देंगे। इसी प्रकार से सभी लौंग लता को बना के तैयार कर लेंगे। अब कढ़ाई ले लेते हैं और इसमें एक किलो मैदा था तो एक किलो शक्कर का इस्तेमाल करेंगे चाशनी के लिए और इसमें दो कप पानी डाल देंगे। और गैस ऑन कर देते हैं और पाँच छः इलायची को कूट लेंगे और कूट के इसमें डाल देंगे। इससे चाशनी में बहुत ही स्वाद आता है और थोड़ा चम्मच चलाते रहेंगे।
शक्कर मेल्ट के होते तक। और इसमें अब एक चम्मच दूध डाल देंगे। अभी चाशनी को सफाई करना है, इसलिए एक चम्मच दूध डाल के थोड़ा देर पकने देंगे। तो ये काला काला हो के झाग किनारे आ जाएगा तो इसे सभी को छान के अलग कर लेंगे। और इलायची का छिलका यदि साथ में चला जाता है तो उसे वापस इसी में डाल देंगे। इस प्रकार से इसे देखिए झाग को अलग कर देंगे तो चाशनी साफ़ हो जाता है। इधर किनारे का भी निकाल देंगे। अब देखिए चाशनी को अब चेक कर लेते हैं, किनारे शक्कर दिख रहा है और छूने से चाशनी चिपचिपा भी लग रहा है। तो इतना में गैस बंद कर देंगे। हमारा चाशनी सही है, इतना रहता है चाशनी तो ऊपर भाग है वो अच्छी तरह से सूख जाता है। हाथ में छूने से Lavang lata चिपचिपा नहीं लगता है और अंदर से गीला रहता है। अब एक कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं और थोड़ा चेक करेंगे। ये धीरे धीरे यदि गोला ऊपर आता है तो इसका टेम्परेचर सही है और जल्दी आ जाता है तो गैस बंद करके थोड़ा ठंडा करना पड़ता है। तो ये धीरे धीरे ऊपर आ रहा है, यही इसका पहचान है। तो टेम्परेचर इसका तेल का सही है। तो अब इस टाइम पे हम लौंग लता डाल सकते हैं। तो एक एक करके लौंग लता को डाल देंगे। देखिए सब बन के तैयार हो गया है। और ज़्यादा तेल गरम रहता है तो ऊपर से जल्दी पक जाता है और अंदर अच्छी तरह से पक नहीं पाता है तो मैदा मैदा लगता है। तो हमें विशेष ख्याल रखना है टेम्परेचर का, तेल का। और ये अब दो से तीन मिनट में लगभग ऊपर आएगा। अभी गैस स्लो में रखे हुए हैं और यदि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर रहता है तेल का तो गैस को पूरा बंद कर देते हैं। तो अब ये इसका वेट करेंगे। ये जब तक ऊपर ना आ जाए, इसको छूना भी नहीं है, पलटना भी नहीं है। तो इस प्रकार से इसका ऊपर आने का वेट करेंगे। तो ये ढाई से तीन मिनट लगभग लग जाता है। ये आराम से ऊपर आता है तो अच्छी तरह से ये हल्का हो जाता है और इस प्रकार से पकाएंगे तो अच्छा से चाशनी भी अंदर घुसता है। तो हमें इसी का विशेष ख्याल रखना है ताकि अच्छा से भी पके और अंदर चाशनी भी अच्छा जाए। और चाशनी ऐसे रखना है कि ऊपर सूखा रहे और अंदर गीला रहे। तो Lavang lata खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। अब चलिए सभी ऊपर आ गया है तो थोड़ा देखते हैं इसे नीचे थोड़ा पक जाएगा तो आराम से धीरे धीरे करके पलटेंगे, नहीं तो कहीं कहीं फट जाता है। और ये जो लौंग लगाए हैं उसके बाद यदि बहुत ज़्यादा धीरे धीरे ऊपर आता है तो कोई कोई निकलने लग जाता है, तो उसको भी हमें ध्यान देना है। यदि बहुत ज़्यादा ऐसे निकलने लगे, फटने लगे तो टेम्परेचर को तुरंत बढ़ा देना है।
और थोड़ी देर बाद में जब नीचे हल्का ब्राउन पकने लग जाएगा तो इसे अब पलट पलट के पकाना है। गोल्डन ब्राउन होते तक अब गैस फुल फ्लेम में कर देंगे और गैस फुल फ्लेम में करके अब गोल्डन ब्राउन होते तक पकाएँगे और इसे पलटते रहेंगे ताकि नीचे ऊपर बराबर पक सके। लौंग लता बनाने में थोड़ा थोड़ा सावधानी करेंगे तो बहुत ही अच्छा स्वादिष्ट लौंग लता बनता है और ऊपर से फटता भी नहीं है। और इस प्रकार से देखिए गोल्डन ब्राउन होने लग गया है। तो इसे पकाने में कोई जल्दीबाजी नहीं करना है हमें, आराम से पकाना है। और अच्छी तरह से सभी अब पक गया है तो अब इसे छान लेते हैं। एक और छन्नी ले लेंगे, उसके सहायता से हमें अब सभी लौंग लता को निकाल लेना है। और इसे तेल छनते तक थोड़ा सा दूसरा प्लेट में रखे रहेंगे छन्नी के सहित, ताकि तेल नीचे अच्छी तरह से झड़ जाए। और दोबारा ये बचा हुआ है, इसे भी निकाल लेंगे। अब एक प्लेट में रख देते हैं और इसे भी छान लेते हैं। अब चाशनी को देखते हैं। चाशनी यदि ज़्यादा ठंडा हो गया है तो हल्का सा गरम कर देंगे, उसके बाद डालेंगे। और सभी Lavang lata को डालने के बाद में ये धीरे धीरे अंदर चाशनी घुसते जाएगा तो ये पूरा डूबते जाएगा। अभी ऊपर तैर रहा है और चाशनी घुसेगा तो ये अंदर बैठ जाएगा नीचे। तो चलिए अब इसे एक बार मिला देते हैं और मिला के थोड़ा थोड़ा चाशनी में दबा के इसे रख देते हैं। अब ये अपना चाशनी अंदर सोखते रहेगा। तब तक कढ़ाई में गैस बंद कर दिए थे। जब पक रहा था तब लास्ट में गैस बंद कर दिए थे ठंडा होने के लिए। अब फिर से चेक करेंगे, यदि बहुत जल्दी ऊपर आ रहा है तो गैस पूरी तरह से बंद कर देंगे और अभी चालू नहीं करेंगे और सभी लौंग लता को डालते जाएंगे। डालने के बाद थोड़ा टेम्परेचर इसका हल्का से कम हो जाएगा, तब गैस स्लो में करके चालू कर देंगे और इसका ऊपर आने तक वेट करेंगे। और सभी Lavang lata देखिए ऊपर आ गया है और इसे गोल्डन ब्राउन होते तक उसी प्रकार से हमें पकाना पड़ता है आराम से। और अब सभी ये गोल्डन ब्राउन होने लग गया है तो इसे निकाल लेते हैं। और विशेष सावधानी वही रखना है कि जब पूरा ऊपर आ जाता है तभी हमें डालना है।
अब ये चाशनी को देखिए, इसमें लौंग लता डूब गया है और अब इसमें से एक एक करके चिमटा में चाशनी को थोड़ा झड़ने देंगे इस प्रकार से और एक थाली में रखते जाएंगे। इसी प्रकार सभी लौंगलता को निकाल लेंगे और यदि चाशनी ठंडा हो गया होगा तो हल्का सा और गर्म कर देंगे और सभी लौंग लता को निकालने के बाद में जो छान के रखे हैं लौंग लता उसे भी इसी में डालेंगे। देखिए सबको डाल देते हैं और पहले वाली लौंग लता निकल गई है और इसे भी 10-20 मिनट के लिए डूबने के लिए रख देंगे। ये भी अच्छी तरह से चाशनी सोख लेगा। एक किलो मैदा के लौंग लता के लिए एक किलो चाशनी परफेक्ट होता है। अब हमारा लौंग लता अच्छी तरह से बन के तैयार हो गया है। होली का सीज़न आ रहा है, इस प्रकार से लौंग लता बनाइए और एंजॉय करिए होली में। और बहुत ही स्वादिष्ट और देखिए ऊपर से सूखा हुआ है और अंदर से चाशनी गीला है। तो इस प्रकार से लौंग लता बनाएंगे तो बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और अच्छा लगता है और टिकाऊ भी रहता है। पंद्रह दिन तक लगभग टिक जाएगा। चलिए एक लौंग लता तोड़ के बताते हैं। देखिए ऊपर से सूखा है और अंदर से पूरा खोआ चाशनी सब गीला है। तो इस प्रकार से लौंग लता बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और पहले बार मेरे चैनल में आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।